स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज की जो न्यूज़ है, बहुत इम्पोर्टेंट न्यूज़ लेकर मैं आप सभी के सामने आया हूँ। तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती जो परीक्षा 2018 लेवल प्रथम के 5560 पदों पर प्रतीक्षा सूची जारी होगी। ये उन सभी साथियों के लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है जो बहुत कम अंकों से वंचित रह गए थे। इसकी न्यूज़ दैनिक भास्कर में आई, आप देख सकते हो। और राज्य सरकार ने निर्वाचन विभाग को फ़ाइल भेजी है और उनसे अनुमति मांगी है कि जल्द से जल्द जो पचपन सौ साठ जो तृतीय श्रेणी के जो लेवल प्रथम के जो अध्यापक हैं, उनको नियुक्ति दी जा, दी जा सके। इनमें वो अध्यापक है जो या तो काउंसलिंग में अनुपस्थित रहे हैं या डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं करवाया है तो उनके स्थान पर जो पोस्ट थी वो पूरी भरनी है। लेवल प्रथम के छब्बीस हज़ार पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू की थी, लेकिन अट्ठारह हज़ार चयनितों ने ही ज्वाइन किया। आठ हज़ार पद खाली है तो उन पदों को भरने के लिए ये प्रक्रिया अपनाई जा रही है। और जो दूसरी न्यूज़ है, मेरिट के अनुसार हो गृह जिलों में पदस्थापना। ये हाईकोर्ट का ऑर्डर है। ये कोई हाईकोर्ट ने तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती 2018 में अधिक मेरिट के बावजूद भी गृह ज़िले में नियुक्ति नहीं देने के प्रार्थी को गृह ज़िले या उसके आसपास ज़िले में पदस्थापित करने के निर्देश दिए हैं। ये अधिवक्ता आरपी सैनी ने रिट लगाई है और प्रार्थिया ने तृतीय श्रेणी 2018 जो है वो अंग्रेजी विषय से भाग लिया था और सिरोही ज़िले में उनको पदस्थापित कर दिया गया। तो उनकी मांग है मांग है कि उनको अलवर या उनके जो आसपास जो गृह जिला है उसमें पदस्थापित किया जावे। ये बात है। और इसके बाद जो इम्पोर्टेंट जो न्यूज़ निकल कर आ रही है, वो है प्री बीएसटीसी परीक्षा 26 मई को आवेदन में संशोधन कल तक। प्री डीएलएड जिसका नाम पहले प्री बीएसटीसी था, उसकी जो परीक्षा है वो 26 मई को होगी। साढ़े सात लाख अभ्यर्थियों ने इसके लिए आवेदन किया है। अभ्यर्थियों ने 18 अप्रैल तक परीक्षा शुल्क जमा करवाकर टोकन ले लिया है। वे 20 अप्रैल तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। वहीं आवेदन फॉर्म भरते समय यदि कोई त्रुटि रह गई है तो उसमें भी अभ्यर्थी संशोधन कर सकेंगे। संशोधन के लिए अभ्यर्थियों को 20 अप्रैल तक का समय दिया गया है। पचास रुपये शुल्क देकर निर्धारित तिथि तक अभ्यर्थी पूर्व में भरे गए आवेदन में त्रुटि सुधार कर सकेंगे। ऐसी ही एजुकेशनल और अच्छी न्यूज़ के लिए चैनल से जुड़े रहिए। Thank you. Like, share, comment, subscribe YouTube channel.